हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मनीष, आप देख रहे हैं mechaworkstudy. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों, जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर पॉलिटेक्निक के हैं उन सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। मैं आप लोगों को ये न्यूज़ देने वाला हूँ जो कि ऑफिशियल नोटिस है और ये मुझे भेजा गया है कॉलेज से, ठीक है। तो इसमें बेसिकली हम सेकेंड एंड फोर्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट्स के बारे में बात करेंगे, ठीक है। उन सभी स्टूडेंट्स की यहाँ पे मैं सारे डाउट आज क्लियर करने वाला हूँ, ठीक है। थोड़ा वीडियो अगर लंबा होगा तो उससे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप सभी के जितने भी डाउट हैं वो सारे मैं आज आप लोगों की क्लियर कर दूँगा। दोस्तों, यहाँ पर जितने भी सेकेंड एंड फोर्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं उन सभी के जो बैक पेपर होने वाले हैं, जो कि एक बहुत बड़ा इशू है, ठीक है। और जितने भी यहाँ पे स्पेशल बैक पेपर होने वाले हैं उसको मैं यहाँ पे डीपली डिस्कस करूँगा और इसका फॉर्म कैसे भरा जाएगा और फॉर्म भरने के बाद इसको कहाँ जमा करना है, कैसे जमा करना है, किसके पास जमा करना है, वो सारी डिटेल्स मैं आज आपको देने वाला हूँ, ठीक है। और आप लोगों की जो फीस है वो कितनी लगेगी इसको मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे क्लियर करने वाला हूँ। दोस्तों, सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये जो फॉर्म भरना है आप लोगों को, ठीक है, उसमें आप लोगों को क्या गलती नहीं करनी है, ये सारी चीज़ें जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो आज मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है दोस्तों। तो इस वीडियो के लास्ट तक आप बने रहिए और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों आइए आगे बढ़ते हैं और ये देखते हैं कि जो हमारी ऑफिशियल नोटिस है वो क्या है और इसको आप लोगों को कैसे फिल करना है। तो दोस्तों आइए आगे देख लेते हैं। दोस्तों, ये जो नोटिस है मुझको भेजा गया है राजकीय पॉलिटेक्निक एटा से, उत्तर प्रदेश से, ठीक है। दोस्तों, इस नोटिस में बताया गया है कि संस्था के द्वितीय, चतुर्थ एवं विशेष बैक के छात्र या छात्राओं को अवगत कराया जाता है कि जो जिन छात्र छात्राओं की आगामी बैक पेपर परीक्षा 2020 में सम्मिलित होना चाहते हैं वह दिनांक 5/8/2020 तक संस्था के खाते में बैक पेपर परीक्षा शुल्क जमा करना सुनिश्चित करें। यानी कि दोस्तों, जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पे सेकंड सेमेस्टर के हैं और यहाँ पे फोर्थ सेमेस्टर के हैं, ठीक है, उन छात्रों की जो बैक पेपर है वो कराया जाना है और स्पेशल बैक कराया जाना है, ये कंफर्म है, ठीक है। और इसको जो भरना है वो कॉलेज ने अपने अपने नोटिस निकाल दिए हैं। आप जिस भी पॉलिटेक्निक के हैं उस पॉलिटेक्निक में आप अपने कॉलेज से कांटेक्ट कर लीजिए कि सर नोटिस जो निकाला गया है उसमें किस तरीके से यहाँ पे फ़ी पे करना है और कैसे भरना है। जैसे कि इस पॉलिटेक्निक यहाँ पे क्लियर बता दिया है, ठीक है। आगे देखिए, बताया जा रहा है कि अगर उक्त दिनांक के उपरांत शुल्क जमा करने वाले छात्र या छात्राओं को किसी भी दशा में परीक्षा में सम्मिलित होने की अनुमति नहीं दी जाएगी। यानी कि अगर आप इस डेट के पार जाते हैं और अपना फ़ी पे करते हैं तो भी आपको जो है एग्जामिनेशन में नहीं बैठने दिया जाएगा बैक पेपर और स्पेशल बैक पेपर में, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों को आप लोगों को काफ़ी इंपॉर्टेंट तरीके से ध्यान देनी है।
तो ये जो आप लोगों की जो ऑफिशियल नोटिस निकाली गई थी उसमें 8 अगस्त बताया गया है, यानी कि 8 अगस्त से पहले पहले अगर आप अपना फॉर्म फिल नहीं करते हैं, एग्जामिनेशन फॉर्म और बैक और स्पेशल बैक पेपर फॉर्म, तो आपको यहाँ पे कोई भी पेपर नहीं देने दिया जाएगा और आपका रिजल्ट रोक दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों मैं यहाँ आज आपको बताऊँगा कि आप लोगों के जो फॉर्म भरने हैं वो आप कैसे भरेंगे और किस तरीके से यहाँ पे उसका प्रोसीजर क्या है। ठीक है, तो जैसे कि यहाँ पे जो ये पॉलिटेक्निक है, राजकीय पॉलिटेक्निक नागरिया मोड़ा एटा, उसने यहाँ पे अपना खाता नंबर दे दिया है। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं खाता नंबर दे दिया है, IFSC code दे दिया है और अपना पता दे दिया है, जो कि अपने यहाँ चालान, ट्रेजरी चालान में आप लोगों को फिल करके अपना फ़ी पे करना है। तो दोस्तों आइए बात कर लेते हैं आपका जो फ़ी लगेगा वो कितना लगेगा। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे, बताया जा रहा है स्पेशल बैक पेपर होने पर आपको 370 रुपये जमा करने होंगे, यानी कि आप लोगों का अगर स्पेशल बैक पेपर है तो आप लोगों को 370 रुपये जमा करने होंगे। और आप लोगों के अगर एक एवं दो विषय में बैक है, ठीक है, तो आप लोगों अगर एक विषय में बैक है तो आपको 200 रुपये जमा करने होंगे, और आप लोगों का अगर दो सब्जेक्ट में बैक है तो यहाँ पे आपको 400 रुपये जमा करने होंगे। ठीक है, और दोस्तों ये बताया जा रहा है कि अगर जो है आप लोगों के दो विषयों में से अधिक बैक होने पर, ठीक है, यानी कि दो विषयों से अधिक अगर आप लोगों को बैक है, यानी कि 3 है 4 है, इस तरीके से जो है बैक है, उसमें जो है आप लोगों को 100 रुपये जो है प्रति विषय की दर से अतिरिक्त देने होंगे। यानी कि यहाँ पे जो बैक है उसमें 200 रुपये देने पड़ रहे हैं, और आप लोगों को अगर 2 से अधिक है तो आप लोगों को 100 रुपये इसमें एक्स्ट्रा ऐड करके जो है पे करने होंगे। तो दोस्तों इस तरीके से जो है आपके जो कॉलेज से आप लोगों का जो चालान मिलेगा उसमें जो है आप लोग इस तरीके से अपना जो फिल करके आप लोगों का मान लीजिए स्पेशल बैक है या फिर बैक है या फिर 2 से अधिक बैक है, जितना भी आप लोगों के जो बैक है वो सारी चीज़ें यहाँ पे फिल करेंगे और इसका जो है एग्जामिनेशन आप लोगों का लिया जाएगा। ठीक है, तो अगर आप लोगों को चालान मिल जाता है तो अच्छी बात है, आप उसको फिल करके आप लोग बैंक में जमा करके जो रसीद है उसको मैं बताऊंगा आगे आपको क्या करना है। अगर नहीं मिलता है आप लोगों का चालान तो वो भी मैं बताऊंगा उसका ऑप्शन क्या है, आप किस तरीके से ऑफिशियल वेबसाइट से चालान जमा डाउनलोड करके उसको फिल कर पाएंगे। तो दोस्तों ये जो आप लोगों को रसीद जो मिलेगा बैंक से जमा करने के बाद, उसका आपको करना क्या है, तो जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, बताया भी जा रहा है कि छात्र या छात्राओं द्वारा शुल्क जमा करने के उपरांत शुल्क का जो भुगतान है वो कहाँ जमा करना है, तो आप लोगों का जो ब्रांच है, ब्रांच के जो आप लोगों के टीचर रहेंगे, ठीक है, उन सभी टीचर के पास आपको जमा करना है। तो जो सिविल के स्टूडेंट्स होंगे वे अलग टीचर के पास जमा करेंगे, जो मैकेनिकल के स्टूडेंट होंगे वे अलग टीचर के पास जमा करेंगे, और जो इलेक्ट्रिकल के होंगे, इसी तरीके से जितने भी ब्रांच हैं उनके रिस्पेक्टिव टीचर होंगे उनके पास आप लोगों को जमा करना है।
तो दोस्तों इस तरीके से जो है आपको कॉलेज पे नोटिस निकाला गया होगा और उसमें जो है सभी टीचर के ब्रांच वाइज यहाँ पे नेम दिए रहेंगे और उनका साथ ही साथ मोबाइल नंबर भी दिया रहेगा, ठीक है। तो आप लोगों को जो है अगर कोई भी डाउट होता है, अगर कोई भी परेशानी होती है तो आप उनसे एक बार बात कर लीजिएगा, ठीक है। आप लोग अपने कॉलेज से एक बार ज़रूर कांटेक्ट करिए। ये नोटिस सभी कॉलेज पे निकाला गया है। और अभी जो है लॉकडाउन और ये सारी समस्याएं चल रही हैं, तो आप लोगों को जो रसीद जमा करना है वो आप बात कर लेंगे तो वो बता देंगे, कोई ऑनलाइन सोर्स बता देंगे, उसके माध्यम से जो आप लोगों का रसीद है वो कलेक्ट कर पाएंगे। तो इसके लिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर कोई भी दिक्कत आती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। और जो दोस्तों ये नोटिस है वो ऑफिशियल है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों ये सारी मैं चीज़ें आप लोगों को बता रहा हूँ। अगर आप लोगों को चालान है नहीं मिल पाता है तो आप उस कंडीशन में क्या करेंगे। तो दोस्तों जो आप लोगों के ऑफिशियल वेबसाइट पे एक नोटिस है, आप उसको देखिएगा, उसको डाउनलोड करिएगा। तो उसमें आप नीचे आएंगे, ठीक है। मैंने यहाँ पे डाउनलोड कर रखा है, आपको दिखा देता हूँ। ये भी जो नोटिस है ये निकाला गया था फाइनल ईयर वालों के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे जो है इसमें आप नीचे आएंगे तो आप देख पाएंगे, यहाँ पे थोड़ा और नीचे आते हैं तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे धनराशि जमा करने का चालान फॉर्म। तो इस तरीके से जो है मैंने आप लोगों को यहाँ पे दिया होगा बैंक का नाम और शाखा, यहाँ पे जैसे कि ऊपर जो है पॉलिटेक्निक रसीद में आप लोगों को Polytechnic Notice में आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। तो वहाँ पे फिल करेंगे, अपना नाम, पता, आज सारी जो चीज़ें हैं वो फिल करेंगे। और फिल करने के बाद आप यहाँ पे नीचे आएंगे, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप फिल कर लीजिएगा और कोई भी दिक्कत होगा तो बताइएगा। और यहाँ पे जो है जैसे आप लोगों का जितना बैक है, स्पेशल बैक है या फिर 2 या 3 जो भी बैक है, वो यहाँ पे आप धनराशि जो है फिल करेंगे। और फिल करने के बाद जो है आप बैंक में जाएंगे और वो सारी चीज़ें जो है आप बैंक में जमा कर देंगे। और जमा करने के बाद जैसे मैंने आपको बताया कि यहाँ पर जो रिस्पेक्टिव ब्रांच के टीचर हैं उनके पास आप जाइएगा, और या फिर आप पॉसिबल होगा तो आप चले जाइएगा कॉलेज में डायरेक्ट, ठीक है, और वहाँ पे इनके जमा कर दीजिएगा दोस्तों। और जमा करने के बाद जो है आप लोगों का जो काम होगा वो कंप्लीट हो जाएगा।
तो दोस्तों इस तरीके से जो आप लोगों का बैक और स्पेशल बैक है वो सारे एग्जामिनेशन केवल लिए जाएंगे। जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पे सेकंड सेमेस्टर के हैं एंड फोर्थ सेमेस्टर के, सभी की बैक स्पेशल बैक पेपर केवल होंगे और यहाँ पे first year and second year students को प्रमोट किया जाएगा, ठीक है।
ये हैं।
लेकिन जो है आप लोगों के जो बैक और स्पेशल बैक हैं उनको आप लोगों को देने होंगे। और जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स हैं उनका जो एग्जामिनेशन है वो सितंबर में करवाया जाएगा। तो मैंने आपको बताया भी था पिछले भी वीडियो में कि जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पे सेकंड सेमेस्टर के हैं एंड फोर्थ सेमेस्टर के हैं उन सभी स्टूडेंट्स के जो है केवल बैक और स्पेशल बैक पेपर होंगे, बाकी आप लोगों को प्रमोट कर दिया जाएगा। ये 100% श्योर हो चुका है। जैसे यहाँ पे बीटेक के भी जितने स्टूडेंट्स थे first year, second year, third year के, उन सभी स्टूडेंट्स का प्रमोट किया जा रहा है। उसी तरीके से आप लोगों को भी प्रमोट कर दिया जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पे पॉलिटेक्निक के हैं, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आप अपना फॉर्म जब फिल करेंगे तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं मैं आपको आप लोगों के साथ शेयर किया और एक बार मैं आप लोगों को समराइज़ कर देता हूँ कि आप लोग यहाँ पे देख लीजिए, आपके जो नोटिस निकाले जाएंगे आप लोगों को वहाँ पे ये सारे एड्रेस दिए रहेंगे, ठीक है। खाता नंबर दिया रहेगा, IFSC code दिया रहेगा, आप लोगों का एड्रेस दिया होगा, जैसे यहाँ पे दिया है GT road Etawah, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको दी रही होंगी और आप लोगों के यहाँ पे जो फ़ी है वो सारे स्ट्रक्चर आपको मिल जाएंगे। इस तरीके से आपको जमा करना है और जमा करने के बाद जो आपको रसीद मिलेगा वो आपकी जो ब्रांच वाइज रिस्पेक्टिव टीचर हैं उनके पास आप लोगों को जमा करना है ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन माध्यम से, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आप फॉर्म को फिल कर पाएंगे। और आप जो चालान है आप अपने कॉलेज से ले लीजिएगा, अगर चालान अवेलेबल होगा तो आपके कॉलेज से वो चालान मिल जाएगा, अगर नहीं अवेलेबल होगा तो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, वैसे वो बता देंगे उसका सोल्यूशन, ठीक है। आप लोगों का चालान जो है कॉलेज से ही मिल जाएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर बाई चांस नहीं मिलता है तो आप जा कर के ऑफिशियल नोटिस इसको डाउनलोड करेंगे और यहाँ पे जो चालान यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है, जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ पे जो चालान आपको दिया हुआ है उसमें आप ये सारी चीज़ें यहाँ पे फिल करेंगे और फिल करने के बाद आप जो है जा कर के बैंक में जमा कर देंगे। तो इस तरीके से दोस्तों ये आप कुछ सारी चीज़ें जो हैं मैंने आपको बताया। और वीडियो को पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर पहले विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। Thanks for watching.